भावनगर से मैं Mehul Kumar, Joy of geometry में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बहुत सुंदर एक flower बनाएँगे। चलिए आप एक स्क्वायर पेपर लीजिए और मेरे साथ तैयार हो जाइए। ये दोनों आमने सामने कोने को मिला दीजिए और क्रीज कर दीजिए। चलिए अब बाकी जो बचे वो दोनों को भी हम मिला के क्रीज बना देते हैं। बहुत सुंदर। चलिए वापस खोल दें, पेपर को पलट देते हैं। अब हम प्लस का साइन करने के लिए ये आधा पेपर ऐसे मोड़ देते हैं। वापस खोलिए और ये दूसरा आधा हिस्सा है वो ऊपर उठाकर हम प्रेस करते हैं। बहुत बढ़िया। चलिए इसको खोल दीजिए। अब मुझे ये जो है नया जो मेरा लाइन बना है वहाँ पे मुझे ये मोड़ना है, तो ऐसे दोनों तरफ से हम अच्छे से प्रेस कर देते हैं। बहुत सुंदर। इसको वापस खोल दे। अब 90 डिग्री टर्न करने के बाद फिर से यही चीज़ हम दोहराएंगे। चलिए उठाइए और ये क्रीज हो गया। अब लास्ट लाइन सेगमेंट बाकी है स्क्वायर का, इसको भी हम उठा के यहाँ पे रख देते हैं और ये हो गया। चलिए इसको वापस खोल देते हैं। बहुत सुंदर। अब देखिए एक, दो, तीन और चार, ये स्क्वायर के जो बाहर वाले हमें दिखाई देता है छोटा सा स्क्वायर, वहां तक मुझे हर एक कोने को लाना है। पहला हो गया, दूसरी किसके लिए हम उठा रहे हैं, अच्छे से प्रेस करते रहिए। तीसरे कोने को ले आइए, अरे वाह, अच्छे से प्रेस कीजिए और लास्ट वन। चलिए उठाइए चौथा कोना और ऊपर का एक स्क्वायर छोटा सा छोड़ दीजिए और ये क्रीज हो गया। बहुत बढ़िया। इसको वापस खोल देते हैं। चलिए अब ये जो पूरा पेपर है इसको हम पलट देते हैं। अब मुझे यहाँ पे सेंटर पे ये चारों कोने मिलाने हैं, तो एक, दूसरा कोना और अच्छे से क्रीज करते रहिए। तीसरा कोना उठाइए, सेंटर पे ले आइए। अरे वाह, और ये लास्ट वन। बहुत बढ़िया। अच्छे से प्रेस करते रहिए। चौथा कोना मैं यहाँ पे ला रहा हूँ सेंटर पे और ये मैंने प्रेस कर दिया। अरे वाह। चलिए इसको हम वापस खोल देते हैं और अब देखिए ये जो है इसको एक बार पलट देते हैं। अब मैं इसको ऐसे पकड़ रहा हूँ, देखिए ऐसे, ठीक है। चलिए ये चार बार हम करेंगे, ऐसे पकड़ लीजिए और एक बार फिर ये कोना पकड़ा, इसको प्रेस कीजिए। अरे वाह, और ये चारों तरफ चार बार होगा तो ये बीच में खड्डा जैसा दिखेगा। हम ये सब कोने वहां पे मिला देंगे सेंटर पे ऐसे, और अच्छे से प्रेस कर दीजिए बस।
देखिए हम गिनती भी कर सकते हैं, एक, दो, फिर ये उठाया, ये तीन, ये चार, ये पाँच, छः, सात और लास्ट वन आठ। तो ये सब हम ऊपर ऐसे अच्छे से फोल्ड कर देंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया। चलिए देखिए ये हो गया। अरे वाह, तो ये जो है मॉडल हमारा ये नीचे से कैसा दिखता है ये भी हम देख लेते हैं। ये चौरस जैसा दिखता है, ठीक है। चलिए वापस आ जाइए। अब ये जो है एक दो तीन चार मैं बता रहा हूँ, जहाँ पे मैं इंडिकेशन कर रहा हूँ। एक, दो, एक को छोड़ दीजिए, फिर तीन, और एक को छोड़कर फिर हम लिखेंगे चार। तो एक दो तीन चार लिखा है, उसके आगे पीछे एक एक कोना हमने छोड़ दिया है। चलिए इसको हम ऐसे प्रेस करेंगे, पकड़ा, और ये लाइन हम यहाँ से मिला देंगे। ये हो गया। तो ऐसे चार बार आपको दोहराना है। चलिए ये बना दे ऐसा अच्छे से, ऐसे क्रीज करिए, दूसरा, तीसरा और चौथा, चारों कोनों को पकड़ के आप ऐसे अच्छे से प्रेस कर दीजिए। चलिए बहुत सुंदर ट्रायंगल बना रहे हैं आप, वेरी गुड। इसको वापस खोल देते हैं। चलिए तो ये एक दो तीन चार जहाँ पे हमने इंडिकेशन किया है, ये चारों के लिए हमें ऐसा ट्रायंगल बनाना है और इसको वापस खोल देते हैं। बहुत सुंदर। चलिए ये होने के बाद हम आगे, चलिए लास्ट वाला बाकी इसको भी कर ले अच्छे से। ये हो गया, अच्छे से प्रेस करना है बस। ये त्रिभुज बन गया, इसको वापस खोल दे। अरे वाह। चलिए एक दो तीन और चार, चारों हो गए हैं। अब पेपर को ऐसे रख दीजिए। चलिए ये अच्छे से प्रेस हो जाए, देखते रहिए। अब मैं ये जो चारों कोने जो हमने बनाए थे यहाँ पे ऐसे मैं ऐसे फोल्ड कर रहा हूँ, देखिए ऐसे, ये बीच में पंखुड़िया सरखा दिखने लगेगा। तो ये चारों बार आप दोहराइए। ये त्रिभुज जो हमने पहले फोल्ड किया था इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। ये दोनों तरफ से आप एक ये पीछे वाला हिस्सा यहाँ पे प्रेस करना होता है, ठीक है। चलिए वापस आ जाइए और ये उसके सामने वाला जो कोना है उसको पकड़ के बीच में ले आइए, पकड़े और अच्छे से प्रेस कीजिए। ये चारों कोने के लिए हम करेंगे जहाँ पे हमने एक दो तीन चार नंबर लिखे थे, ठीक है। चलिए ये हो गया आधा और एक सामने वाला बाकी है, इसको भी कर ले। अरे वाह, बहुत सुंदर। पीछे से भी क्रीज करते रहिए।
अरे वाह, अभी एक बाकी है, इसको अच्छे से फोल्ड कर दे। बहुत सुंदर, और ये हो गया। जब भी टाइम मिले अच्छे से प्रेस करते रहिए। चलिए, ये पीछे वाला हिस्सा हो गया। अब ये होने के बाद इसको हम अच्छे से रख देते हैं और अच्छे से प्रेस करेंगे। ठीक है, एक बार फिर चेक कर लें। हो गया, वो पंखुड़िया जैसा दिखने लगता है। अरे वाह, हो गया। चलिए इसको अच्छे से प्रेस कर दीजिए ऊपर से। तो ये बाकी चार कोने हैं वो ऐसे रहेंगे और हमने जो बनाए वो ऐसे बन जाएंगे। अब देखिए ये सब हम एक तरफ कर देंगे, इसको उठा के इस तरफ ला दे, फिर ये तो है ही, इसको छोड़ दे। तीसरा उठाए और इसको ऊपर की ओर फोल्ड करें। तो हर एक बार आपको एक कोना ऐसा मिलेगा। देखिए ये सब हो गया। ठीक है, अब क्या करना है हमें, ये जो हमने फोल्ड किया था इसको पकड़ के ट्रायंगल बनाना है। ये त्रिभुज ऐसे बनेगा और इसको प्रेस करें। ये चीज़ हमें और सात बार भी दोहरानी है, इसलिए अच्छे से देखते रहिए। इसको क्रीज कर दीजिए और इसको सात बार दोहराइए। ठीक है, तो हर एक तरफ आप ये कोना बनाते रहिए और ये आठ बार ये कोना होना है। आठों पंखुड़ियों के ऊपर ये दिखना चाहिए। अच्छे से हो जाए, देखते रहिए और ये अच्छे से क्रीज करते रहिए। हर एक त्रिभुज बन जाए। देखिए हो गए। चलिए गिनती कर ले। अरे वाह, चलिए अब ये त्रिभुज को हमें खोलना है और इसको अंदर डालना है। ऐसे खोले, अंदर डाले, बीच वाली लाइन को वैली फोल्ड बनाएंगे और इसको ऊपर से फोल्ड कर देंगे। चलिए आपको ये सात बार और दोहराना है। खोलते रहिए, त्रिभुज को अंदर डालिए, बीच में वैली फोल्ड बनाइए और ये कुल मिला के आठ बार आपको ये करना है। अरे वाह, बहुत अच्छा काम हो रहा है। आप जल्दी से ये काम कंप्लीट कीजिए। ठीक है, चलिए हो गया। ये आपका सुंदर flower है। बहुत बहुत शुक्रिया, ये मेरा आपको गिफ्ट है। दूसरों को गिफ्ट करते रहिए, mehul India wonder देखते रहिए। धन्यवाद।